जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार, सभी का स्वागत है All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल। आप सभी देख रहे हैं, मेरा नाम है सुजीत पांडे। यहां पर आपके लिए जो क्वेश्चन लेकर आए हैं ये आपके आने वाले एग्जाम में आपको मिल सकते हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो उसमें gk gs आता है और क्वेश्चन है उसी से संबंधित है। पिछले 30 साल से भारत के सभी एग्जामों में बार बार पूछे गए ये क्वेश्चन है। ईमानदारी से टेस्ट दीजिए, अच्छे से पढ़िए, सफलता जरूर मिलेगी। करते हैं वीडियो को बिना देर के स्टार्ट। पहला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया चाय में लाल कीट का कारण क्या है? तो चाय में, चाय की पत्तियों में लाल कीट, ये हरा शैवाल, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। विद्युत बल्ब में भरी होती है क्या? तो विद्युत बल्ब के अंदर भरी होती है आपकी nitrogen gas, option number A nitrogen gas right answer है। वनस्पति घी निम्न में से किससे बनाई जाती है? तो वनस्पति घी आपकी हाइड्रोजन से बनती है, ऑप्शन नंबर बी हाइड्रोजन से बनेगी। ग्रीन हाउस प्रभाव में पृथ्वी के वातावरण का गर्म होना किसके कारण होता है? तो पृथ्वी के वातावरण का गर्म होना ये अल्ट्रावायलेट रे, अल्ट्रावायलेट किरणों के कारण होता है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। सोडा वाटर बनाने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो सोडा वाटर बनाने के लिए यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका CO2 गैस का, कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। क्लोरोफॉर्म बनाने के लिए निम्नलिखित में से क्या उपयोग में लाया जाता है? तो क्लोरोफॉर्म बनाने के लिए आपका इथेन को उपयोग में लाया जाता है, ऑप्शन नंबर ए इथेन प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सभी अम्लों में सबसे अधिक समान तत्व कौन सा है इनमें से? तो सभी अम्लों में सबसे अधिक समान तत्व आप देखेंगे तो नाइट्रोजन होता है, option number A nitrogen right answer है। पानी में अस्थायी कठोरता किसका प्रयोग करके दूर की जाती है? पानी में यदि अस्थायी कठोरता होगी तो आपको सी ए सी एल टू का प्रयोग करना पड़ेगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किसने किया था? तत्वों का सबसे पहले वर्गीकरण किया था न्यूलैंड ने, ऑप्शन नंबर बी न्यूलैंड प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। वह सबसे छोटा कण जिसमें उस तत्व के सभी गुण वर्तमान जो है वृद्धमान हो, होते हो तो क्या कहलाएगा? उस को कहा जाएगा, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर अणु, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी अणु प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे किसी तत्व के गुणों को प्रदर्शित करता है, तो किसी भी तत्व के गुणों को प्रदर्शित करने का काम उसके परमाणु क्रमांक का होता है, ऑप्शन नंबर परमाणु क्रमांक देख के आप उसके गुण समझ जाएंगे। हेलोजनों में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरणकर्ता कौन सा है? तो हेलोजनों में सबसे प्रभावशाली ऑक्सीकरणकर्ता आपका फ्लोरीन है, option number C fluorine right answer है। स्वर्ण किस पदार्थ में घुल जाता है? तो सोना या स्वर्ण ये एक्वारेजिया में घुल जाएगा, option number C aqua regia right answer है। सिनेबार किसका खनिज होता है? तो सिनेबार जो है ये आपका पारे का खनिज है, ऑप्शन नंबर ए पारा प्रश्न के लिए राइट आंसर है। पटाखों के फटने के बाद दिखाई देने वाला चमकीला रंग किसके कारण होता है? तो दिखाई देने वाला चमकीला रंग ये आपका ट्रांसी स्ट्रांसियम के कारण होगा। ऑप्शन नंबर डी स्ट्रांसियम प्रश्न के लिए राइट आंसर है। किसके निष्कर्ष हेतु साइनाइड विधि प्रयोग में लाई जाती है? तो साइनाइड विधि प्रयोग में लाई जाती है चांदी के निष्कर्षण हेतु। ऑप्शन नंबर ए चांदी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। नाइट्रोजन का विस्फोटक यौगिक क्या है? तो नाइट्रोजन का विस्फोटक यौगिक होता है आपका N C L three. Option number A N C L three ये विस्फोटक यौगिक है नाइट्रोजन का। हवा के वास्तविक जल वाष्प की मात्रा को क्या कहा जाता है? तो हवा के वास्तविक जल वाष्प की मात्रा को कहा जाएगा परम आर्द्रता। ऑप्शन नंबर डी परम आर्द्रता राइट आंसर है। मानव निर्मित प्रथम रेशा इनमें से कौन सा था? तो मानव निर्मित सबसे पहला रेशा था आपका नायलॉन। ऑप्शन के अनुसार आपको लगाना है तो ऑप्शन के अनुसार नायलॉन राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन आप देख ही रहे हैं कितने शानदार क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें आ सकते हैं। और हमने देखिए हर एग्जाम में gk और gs आता है, साइंस आती है, gk आता है हर एग्जाम में। आपके लिए हमने दस हजार gk के mcq क्वेश्चन तैयार किए हैं। कितने? एक नहीं, दो नहीं, दस हजार क्वेश्चन। और ये दस हजार क्वेश्चन आपको तीन सौ रुपए की pdf पड़ेगी। pdf बना ली गई है, सभी को pdf व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से सब लोग व्हाट्सएप चलाते हो, व्हाट्सएप पर pdf भेज दी जाएगी। तीन सौ रुपए की pdf है, लेकिन अभी दिवाली ऑफर है, निन्यानवे रुपए में सबको pdf मिल जाएगी। फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हो। सिर्फ निन्यानवे रुपए में सबको pdf दी जा रही है। जो हमारे चैनल पर शुरू से जुड़ा है उसके लिए भी, और जो नया पहली बार आया उसको भी निन्यानवे रुपए में pdf मिल जाएगी। कितने क्वेश्चन मिलेंगे? दस हजार क्वेश्चन। रट लोगे ना तो gk gs महा स्ट्रांग हो जाएगी हर सब्जेक्ट में। जिसको भी pdf चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर लेना, कॉल कर लेना, मैसेज कर देना, या व्हाट्सएप पर आप संपर्क कर सकते हो नीचे दिए गए नंबर पर। 150 डिग्री सेल्सियस तक गर्म होने पर यूरिया क्या देगा? तो 150 डिग्री सेल्सियस पर यूरिया को गर्म करोगे तो वायु रेट देगा आपको, ऑप्शन नंबर डी वायु रेट मिलेगा। रेडियोथेरेपी में उपयोग होने वाली नोबेल गैस इनमें से कौन सी है? तो रेडियोथेरेपी में आपकी रेडॉन का उपयोग होता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। नाभिकीय विखंडन को सर्वप्रथम प्रयोग, प्रयोगात्मक तरीके से देखा गया था। तो नाभिकीय विखंडन को सबसे पहले देखा गया था किसके द्वारा? तो स्ट्रासमन द्वारा देखा गया था। Option number B Strassmann right answer है प्रश्न के लिए। जस्ता निम्न मिश्र धातु में उपस्थित नहीं है, तो जस्ता जो है यहाँ पर मिश्र धातु दी गई है, तो जस्ता किसमें उपस्थित नहीं रहेगा? पीतल में भी रहता है, गन मेटल में और जर्मन सिल्वर में। कांसे में जस्ता नहीं रहता, ऑप्शन नंबर बी। निम्न में से सर्वाधिक जो है परिस्थिति अनुकूलन ईंधन कौन सा है? <clears throat> तो पारिस्थितिकी, परिस्थिति के अनुकूल ईंधन आपका है हाइड्रोजन, ऑप्शन नंबर सी। तड़ित चालक निर्मित होते हैं किससे? तो तड़ित चालक ये कांच, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ऑप्शन नंबर तांबे कॉपर से बनते हैं, ऑप्शन नंबर ए कॉपर प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रकाश की गति न्यूनतम होगी जब वह गुजरेगी, तो प्रकाश की गति न्यूनतम होगी जब वो कांच से गुजरेगी, ऑप्शन नंबर सी कांच राइट आंसर है। रेडियम प्राप्त होता है इनमें से किससे? तो रेडियम आपको मिलेगा पिच ब्लेड से, option number C pitch blade प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा।
हेनरी इकाई, <clears throat> हेनरी किसकी इकाई है? तो जो हेनरी है ये आपकी प्रेरकत्व की इकाई है, ऑप्शन नंबर सी प्रेरकत्व राइट आंसर है। <clears throat> एक जूल कितने कैलोरी के बराबर होती है? तो एक जूल में 0.24 कैलोरी होती है, ऑप्शन नंबर डी यहां पर एक जूल में कैलोरी राइट आंसर है। पानी का अणुभार कितना होता है? तो पानी का अणुभार होता है आपका ऑप्शन नंबर बी 18 AMU। पूछा जाता है कई बार पानू, पानी का अणुभार, वाटर का अणुभार 18 AMU होता है। MKS पद्धति में बल की इकाई क्या है? तो MKS पद्धति में बल की इकाई होती है newton, option number B newton प्रश्न के लिए राइट आंसर है। शरीर में ऊतकों का निर्माण होता है तो शरीर के अंदर ऊतकों का निर्माण प्रोटीन से होगा, ऑप्शन नंबर यहां पर डी प्रोटीन प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा ऊतकों के निर्माण के लिए। कांच है एक प्रकार का क्या? तो जो कांच है ये अतिशीतित द्रव कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए अतिशीतित द्रव राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप पर किसकी परत होती है? तो इंटीग्रेटेड सर्किट चिप को यदि आप देखेंगे उस पर होगी सिलिकॉन की परत, option number A silicon right answer है प्रश्न के लिए। चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? तो चुंबकीय डिस्क जो होती है इस पर होती है आपकी आयरन ऑक्साइड की परत, option number A iron oxide प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पीयूष ग्रंथि स्थित होती है किसमें? गर्दन में, सिर में, अग्नाशय में, उदर में। तो पीयूष ग्रंथि आपकी सिर में स्थित होती है, ऑप्शन नंबर बी सिर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। विटामिन ई की कमी से होता है क्या? बताइए, विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होगा? तो विटामिन ई की कमी से आपका यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नपुंसकता रोग होता है विटामिन ई की कमी से। ऑटो हान ने अणुबम की खोज निम्नलिखित में से किस आधार पर की थी? तो ऑटो हान ने जो अणुबम की खोज की थी ये यूरेनियम विखंडन के आधार पर की थी, ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर है। प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं, तो जो प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं ये सौर सेल होते हैं, ऑप्शन नंबर ए सौर सेल राइट आंसर है। प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिसे क्या कहते हैं? तो प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिसको फोटोन कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी फोटोन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सी घटना यह निर्णय लेने में सहायक होती है कि प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ध्रुवीकरण की घटना, ये निर्णय लेने में सहायक होती है, तो प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है, ध्रुवीकरण से पता चलता है। प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की? तो प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज मैक्सवेल द्वारा की गई, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने मापा था? सबसे पहले प्रकाश का वेग मा-, मापा था रोमर ने, ऑप्शन नंबर ए रोमर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो सूर्य ग्रहण के समय कोरोना या किरीट मंडल दिखाई देता है, ऑप्शन नंबर बी कोरोना या किरीट, किरीट मंडल। सूर्य ग्रहण तब होता है जब क्या? तो सूर्य ग्रहण होने का कारण है जब चंद्रमा के बीच में चंद्रमा बीच में आ जाए, सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है। चंद्र ग्रहण कब होता है? तो चंद्र ग्रहण का कारण है जब पृथ्वी बीच में आ जाए, किसके बीच में? सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है। इंद्रधनुष किस कारण से बनता है? तो इंद्रधनुष बनने का कारण है आपका अपवर्तन और परावर्तन। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, अपवर्तन और परावर्तन राइट आंसर है। मरीचिका बनने वाली घटना को क्या कहा जाता है? तो मरीचिका बनने वाली घटना को कहा जाता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही आंसर है। एक कटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है? तो कटा हुआ हीरा जगमगाता है प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। ऑप्शन नंबर डी। प्रकाश का रंग निर्धारित होता है किससे? तो प्रकाश का जो रंग है ये तरंग दैर्ध्य से निर्धारित होता है। ऑप्शन नंबर ई तरंग दैर्ध्य राइट आंसर हो जाएगा। पानी में हवा का बुलबुला वैसा ही काम करेगा जैसे क्या? पानी में हवा का बुलबुला अवतल लेंस की भांति काम करता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर है। आकाश का नीला रंग किसके कारण दिखाई देता है? तो आकाश का नीला रंग ये प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर है। यातायात में सिग्नल में लाल प्रकाश प्रयुक्त किया जाता है, ऐसा क्यों? तो लाल प्रकाश प्रयोग किया जाता है क्योंकि लाल रंग खतरे का प्रतीक होता है, ऐसा नहीं। सही आंसर है आपका लाल रंग सबसे कम परिक्षेपित होता है। ऑप्शन नंबर डी लाल रंग सबसे कम परिक्षेपित होता है, इसलिए प्रयोग किया जाता है सिग्नल यातायात सिग्नल में लाल रंग का, दूर तक दिखाई देगा आपको लाल रंग। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण सबसे अधिक होगा? तो इंद्रधनुष में बैगनी रंग का विक्षेपण सबसे अधिक होगा। Option number A right answer है। आधुनिक आवर्त सारणी में याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है आपसे कि 18 से 0 वर्ग में रखे तत्व किस नाम से जाने जाते हैं? तो 18 से 0 वर्ग में रखे तत्व ये जाने जाते हैं आपके निष्क्रिय धातु के नाम से। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी निष्क्रिय धातु प्रश्न के लिए राइट आंसर है। प्रत्येक आवर्त का प्रथम सदस्य होता है कौन सा? तो प्रत्येक आवर्त का सबसे पहला सदस्य होता है एक क्षार धातु। ऑप्शन नंबर ए क्षार धातु राइट आंसर है। प्रत्येक आवर्त का अंतिम सदस्य क्या होता है? तो प्रत्येक आवर्त का आखिरी सदस्य पूछा गया है, तो आखिरी सदस्य होगा आपका एक निष्क्रिय गैस, सबसे आखिरी सदस्य हर आवर्त की। थायराइड ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? ऑप्शन देखिए, यकृत, कान, गला या आंख। राइट आंसर हो जाएगा थायराइड ग्रंथि आपके गले में होती है। ऑप्शन नंबर सी गला राइट आंसर है प्रश्न के लिए। जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो जीवन रक्षक हार्मोन जो रहेगा ये आपका अधिवृक्क ग्रंथि से स्रावित होता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर अधिवृक्क ग्रंथि प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों की तरह कार्य करती है? मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। तो हमारे शरीर की अग्नाशय ग्रंथि अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों की तरह कार्य करती है। इंसुलिन उत्पादित होता है इनमें से किसके द्वारा? ऑप्शन देखिए, पित्त, पीयूष ग्रंथि, पित्ताशय, आंत या अग्नाशय। इंसुलिन स्रावित होता है आपका अग्नाशय द्वारा। याद रखिएगा मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, इंसुलिन का उत्पादन होता है अग्नाशय ग्रंथि से।
निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है? इनमें से कोई एक हार्मोन है आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं वैसो प्रोसिन एक हार्मोन है, वैसोप्रोसिन एक हार्मोन है, याद रखिएगा। कौन सा? वैसोप्रोसिन एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन है। कौन सा हार्मोन है? एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन है वैसोप्रोसिन। मानव शरीर की पैर की हड्डियां हैं, तो मानव शरीर में जो पैर की हड्डियां, ये ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपकी एक तो देखो फिबुला है और टीबिया, ऑप्शन नंबर बी फिबुला और टीबिया ये पांव की हड्डियां होती हैं, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? तो ईईजी का प्रयोग होता है मस्तिष्क की गतिविधि दर्ज करने के लिए, ऑप्शन नंबर बी मस्तिष्क राइट आंसर हो जाएगा। कांडरा या टेंडन ये जोड़ता है किसको किससे? तो कांडरा या टेंडन ये जोड़ता है पेशी को हड्डी से, ऑप्शन नंबर बी पेशी को हड्डी से जोड़ता है टेंडन, याद रखिएगा। सर्वग्राही कौन से रुधिर वर्ग का होता है? तो सर्वग्राही बिल्कुल इजी क्वेश्चन पूछा है, ए बी यूनिवर्सल मतलब ले सकता है भाई, ए बी ले सकता है, आने दो कोई सा भी रक्त आए। सर्वदाता कौन सा होता है? तो यूनिवर्सल सर्वदाता आपका डोनर होगा ओ, ऑप्शन नंबर यहां पर बी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। यदि माता पिता में से एक का रुधिर वर्ग ए बी है और दूसरी का ओ हो, तो बच्चों का संभावित रुधिर वर्ग क्या होगा? तो बच्चों का जो संभावित रुधिर वर्ग है या फिर ए या फिर बी, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैस रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ देती है? तो उस प्रक्रिया को कहा जाता है परासरण, जिसमें गैस रुधिर में प्रवेश करती है खून में और फिर से छोड़ देती है, परासरण, ऑप्शन नंबर सी। मनुष्य की लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है लगभग? तो लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल 120 दिन होता है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। मनुष्य की श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो श्वेत रक्त कणिकाओं का जीवन काल होता है आपका दो से लेकर चार दिन तक वे जीवित रहती हैं, ऑप्शन नंबर ए। पेसमेकर का संबंध इनमें से किससे है? तो पेसमेकर जो है ये आपके दिल से, हृदय से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए हृदय से संबंधित है पेसमेकर। पेसमेकर का कार्य क्या होता है? तो जो पेसमेकर होता है इसका कार्य होता है दिल की धड़कन को आरंभ करना, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर है, दिल की धड़कन को आरंभ करना पेसमेकर का कार्य। नाड़ी दर कहाँ से मापी जाती है? नाड़ी दर यदि आपको मापना है तो नाड़ी दर आपकी धमनी से मापी जाती है, ऑप्शन नंबर ए धमनी से मापी जाती है, राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है। मानव शरीर में खून का शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? खून की शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस कहा जाता है, option number A dialysis right answer है। स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट हृदय स्पंदन कितना होता है? तो स्वस्थ मनुष्य में कम से कम बहत्तर बार धड़क जाता है दिल, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पादप कोशिकाओं को इस प्रकार बढ़ाने के लिए प्रेरित करता है, बढ़ने के लिए प्रेरित करता है जिससे पादप प्रकाश की ओर मुड़ा हुआ प्रतीत होता है? यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जो है हार्मोन है, ये पादप कोशिकाओं को इस प्रकार बढ़ाने के लिए प्रेरित करता है जिससे प्रकाश, पादप जो है प्रकाश की ओर मुड़ा हुआ प्रतीत होता है। पादप वृद्धि हार्मोन किससे निकाले जाते हैं? तो पादप वृद्धि हार्मोन ये कवक से निकाले जाते हैं। ऑप्शन नंबर एक कवक राइट आंसर है प्रश्न के लिए। कोशिका विभाजन में मदद करने वाला हार्मोन इनमें से कौन सा है? तो कोशिका के विभाजन में मदद करने वाला हार्मोन आपका साइटोकिनिन है। Option number C cytokinin right answer है। पौधे, बौने पौधों को किसके अनुप्रयोग से लंबा किया जा सकता है? तो बौने पौधों को आपके जिबरेलिन के अनुप्रयोग से लंबा कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर है। पशुओं में हीमोग्लोबिन के सदस्य पौधों में कौन सा अणु होता है? तो पशुओं में हीमोग्लोबिन और पौधों में आपका क्लोरोफिल, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी क्लोरोफिल राइट आंसर है। ऑक्से, ऑक्सीनोमीटर का प्रयोग क्या है? तो ऑक्सीनोमीटर जो होता है उसका प्रयोग होता है पौधों की वृद्धि दर को मापने में। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा। अग्नि नीरजा रोग किससे संबंधित है इनमें से? तो अग्नि नीरजा रोग आपका ये सेब से संबंधित एक रोग है। ऑप्शन नंबर ए सेब यहाँ पर प्रश्न के लिए राइट आंसर है। पौधों में फ्लोएम किसके लिए उत्तरदायी होता है? तो पौधों में जो फ्लोएम होता है ये आहार वहन के लिए उत्तरदायी है। ऑप्शन नंबर ए आहार वहन के लिए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, पौधों में जाइलम किसके लिए जिम्मेदार है? तो जाइलम होता है जल के लिए, फ्लोएम जो है फूड और जाइलम जल के लिए, फ्लोएम फूड जाइलम जल, याद रखना। क्रेनियम कपालिका के ऊपरी भाग को ढकने वाली मांसपेशियां क्या, क्या, क्या नाम है? तो कपालिका को ढकने वाली मांसपेशियों का नाम है आपका गैलेना एपोन्यूरोटिका। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, गैलेना एपोन्यूरोटिका। मानव शरीर में क्रेनियल तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है? तो क्रेनियल तंत्रिकाएं हमारे शरीर में 12 जोड़ी हैं, ऑप्शन नंबर ए मतलब 24 तंत्रिकाएं हैं। विटामिन ई का रासायनिक नाम इनमें से क्या है? तो विटामिन ई को जाना जाता है टोकोफेरॉल के नाम से। Option number A tocopherol right answer हो जाएगा। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र इनमें से क्या हो जाएगा? तो कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है NaOH, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी का रासायनिक नाम क्या है? तो पीओपी का रासायनिक नाम है आपका calcium sulphate hemihydrate, option number D यहाँ पर राइट आंसर है पीओपी के लिए। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र इनमें से क्या है? तो विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र है आपका CaOCl2, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा CaOCl2। अगला क्वेश्चन देखिए, विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम क्या होता है? तो विरंजक चूर्ण को जाना जाता है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड के जरिए, option number A calcium oxychloride right answer है। ब्लीचिंग पाउडर निम्नलिखित में से किसके, किससे गुजार कर तैयार किया जाता है? तो ब्लीचिंग पाउडर को बुझे हुए चूने से गुजार कर तैयार किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए बुझे हुए चूने से राइट आंसर हो जाएगा। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के रूप में बाजार में लाए जा रहे प्रति अम्ल का मुख्य तत्व क्या होता है? तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया में आपका MgOH का whole twice, option number C सही आंसर है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया में बाजार में लाए जा रहे प्रति अम्ल का मुख्य तत्व। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया आपसे, अधिक ऊंचाई में मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाओं पर क्या प्रभाव पड़ेगा? अधिक ऊंचाई पर, ऊंचाई पर जाएंगे तो संख्या बढ़, बढ़ जाएगी लाल रक्त कणिकाओं की। ऑप्शन नंबर सी लाल रक्त कणिकाओं की संख्या बढ़ जाती है।
मानव हृदय में कितने कक्ष या चैम्बर होते हैं? तो मानव के हृदय में आपके होते हैं चार कक्ष या चैम्बर, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कोशिका की खोज किसने की थी? तो कोशिका की खोज यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं रॉबर्ट ब्राउन, रॉबर्ट हुक ने की है, option number C Robert Hooke ने कोशिका की खोज की है। अफीम प्राप्त किया जाता है किससे? तो अफीम जो है ये बिना पके फल के लेटेक्स से प्राप्त होता है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी बिना पके फल के लेटेक्स राइट आंसर है। पपीते का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो पपीते में जो पीला रंग होता है ये आपका कैरिका जेंथिन के कारण होता है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी सही आंसर है, कैरिका जेंथिन। मिर्च का तीखापन किसके कारण होता है? तो मिर्च में जो तीखापन होता है ये होता है आपका कैप्साइनिन की उपस्थिति के कारण, option number B right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे जैविक खाद के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो जैविक खाद के रूप में प्रयोग होने वाला है, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए option number azolla, option number B यहाँ पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन प्रदूषण संकेत होता है? तो प्रदूषक संकेतक होता है आपका lichen, option number C lichen प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। डबल रोटी के निर्माण में किस कवक का प्रयोग किया जाता है? तो डबल रोटी के निर्माण में प्रयोग किया जाता है आपका सैकरोमाइसेज का, option number C Saccharomyces right answer है। पेनिसिलिन की खोज किसने की है? तो पेनिसिलिन के खोज करता है आपके Alexander Fleming, option number B Alexander Fleming. यहाँ पर दो पे टिक लग गया है, एक को मैं मिटा देता हूँ, रुक जाइए। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या पूछा गया है? इसमें पूछा गया है आपसे निम्नलिखित में से कौन सा एक विस्फोटक नहीं है? एक विस्फोटक नहीं है तो नाइट्रोक्लोरोफॉर्म ये विस्फोटक नहीं है, बाकी सभी आपके विस्फोटक की श्रेणी में आते हैं। नाइट्रोक्लोरोफॉर्म ये विस्फोटक नहीं है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस विस्फोटक का नाम नोबेल तेल है? नोबेल तेल के नाम से कौन सा विस्फोटक जाना जाता है? तो टी एन जी ये नोबेल तेल के नाम से जाना जाता है, option number A T N G को नोबेल तेल कहा जाता है। गैमेक्सिन का रासायनिक नाम क्या होता है? तो गैमेक्सिन का रासायनिक नाम आपका बेंजीन हेक्साक्लोराइड होगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। कार्बोरेडम किसका दूसरा रासायनिक नाम है? तो कार्बोरेडम ये सिलिकॉन कार्बाइड का दूसरा रासायनिक नाम है, option number B right, option number C right answer है। मिथाइल आइसोसाइनेट गैस जिसके कारण दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल में आपदा हुई थी, यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में किसके उत्पादन के लिए प्रयुक्त की जाती थी? तो एम आई सी गैस का या मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का प्रयोग किया जाता था पीड़क नाशी के लिए बनाने के लिए, पेस्टिसाइड बनाने के लिए, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से किसे वुड स्प्रिट भी कहा जाता है? तो वुड स्प्रिट के नाम से जाना जाता था आपका methyl, methyl alcohol, option number B methyl alcohol right answer है। यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां समाप्त हो जाएं तो किस गैस की कमी हो जाएगी? तो पृथ्वी पर यदि वनस्पति समाप्त हो गई तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी ऑक्सीजन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। मानव आमाशय में पाए जाने वाला अम्ल इनमें से कौन सा है? तो मानव आमाशय में आपका एच सी एल पाया जाता है, option number A H C L right answer है।
रसायनों का राजा किसे कहा जाता है इनमें से? तो रसायनों के राजा के नाम से प्रसिद्ध है आपका सल्फ्यूरिक अम्ल। ऑप्शन नंबर ए सल्फ्यूरिक अम्ल को रसायनों का राजा कहा जाता है। बैटरी में निम्नलिखित में से किस एक एसिड का प्रयोग किया जाता है? तो बैटरी में होता है आपका सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग। ऑप्शन नंबर बी सल्फ्यूरिक अम्ल राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन अर्धचालक है? यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से आपका जर्मेनियम एक अर्धचालक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने भारी जल की खोज की थी? तो भारी जल के खोजकर्ता हैं आपके हेराल्ड यूरे। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हेराल्ड यूरे प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा, भारी जल के खोजकर्ता। एमकेएस मात्रक में पृष्ठ तनाव की इकाई इनमें से क्या होगी? तो एमकेएस मात्रक में पृष्ठ तनाव की जो इकाई होगी वो होती है न्यूटन प्रति मीटर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी न्यूटन प्रति मीटर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगी। पृष्ठ तनाव सरफेस टेंशन की इकाई। पृथ्वी का द्रव्यमान कितना होता है? तो पृथ्वी का द्रव्यमान यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा छह गुणित दस के ऊपर चौबीस की घात किलोग्राम। छह गुणित दस के ऊपर चौबीस की घात किलोग्राम। परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मात्रक क्या है? तो परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मात्रक है आपका सी बारह। क्या है? सी ट्वेल्व, याद रखिएगा परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मात्रक होता है सी बारह। कुहासा है तो जो कुहासा होता है वो एक विषमांगी मिश्रण कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी विषमांगी मिश्रण होता है कुहासा। किसी परमाणु के गुण निर्भर करते हैं तो किसी भी परमाणु का जो गुण होगा वो उसकी इलेक्ट्रॉनिक संरचना पर निर्भर करेगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी इलेक्ट्रॉनिक संरचना राइट आंसर है। कैथोड किरणें बनी होती हैं किससे? तो कैथोड किरणें आपकी ये बनी होती हैं इलेक्ट्रॉन से। Option number A electron right answer हो जाएगा। अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन इनमें से किसने किया? अनिश्चितता के सिद्धांत का प्रतिपादन आपका हाइजेनबर्ग ने किया है। Option number B Heisenberg right answer है। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व इनमें से कौन सा होता है? तो सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व आपका फ्लोरीन है। ऑप्शन नंबर बी फ्लोरीन सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कहलाता है। 18 कैरेट सोने में सोने का प्रतिशत कितना होता है? 18 कैरेट सोने में 75% लगभग सोना होता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। फास्फोरस का अणुसूत्र इनमें से क्या होता है? तो फास्फोरस का अणुसूत्र होता है आपका P four. Option number C P four right answer है फास्फोरस के लिए। सोने का लैटिन नाम इनमें से क्या है? तो सोने को जाना जाता है ओरम नाम से। ऑप्शन नंबर ए ओरम कहा जाता है सोने को। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सोना का रासायनिक प्रतीक क्या होता है? तो सोने का <clears throat> रासायनिक प्रतीक होता है आपका A U. Option number A A U सोने का रासायनिक प्रतीक है। शुद्ध जल होता है, शुद्ध जल क्या होगा? अम्लीय, क्षारीय, उदासीन या दोनों। राइट आंसर हो जाएगा शुद्ध जल होता है आपका उदासीन। ऑप्शन नंबर डी उदासीन राइट आंसर है। रासायनिक पदार्थों का सम्राट कहा जाता है किसको? तो रासायनिक पदार्थों का सम्राट सल्फ्यूरिक अम्ल को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी सल्फ्यूरिक अम्ल प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। क्षारीय विलयन का पीएच मान कितना होगा? तो जो यदि विलयन क्षारीय है तो उसका सात से अधिक पीएच मान होगा। ऑप्शन नंबर सी सात से अधिक राइट आंसर हो जाएगा। सिरके में पाया जाता है इनमें से क्या?
तो सिरके में आपका एसिटिक अम्ल पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी एसिटिक अम्ल राइट आंसर हो जाएगा सिरके के लिए। एटीपी का निर्माण कहाँ होता है? एटीपी का निर्माण, एटीपी का निर्माण आपका होगा माइटोकॉन्ड्रिया में। ऑप्शन नंबर सी माइटोकॉन्ड्रिया प्रश्न के लिए राइट आंसर है। कोशिका विभाजन क्रिया आरंभ होती है, तो कोशिका विभाजन की जो क्रिया है ये आपकी आरंभ होगी आपका सेंट्रोसोम से। Option number D centrosome right answer हो जाएगा। यूरेसिल किसमें पाया जाता है? तो यूरेसिल जो है ये आपका पाया जाएगा आरएनए में। Option number D RNA right answer है। एंजाइम किसमें नहीं होता है? एंजाइम जो है वायरस में नहीं होता। Option number B virus right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, टीएमवी शब्द का संबंध किससे है? तो टीएमवी जो शब्द है ये वायरस से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी वायरस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो शरीर में आपके तेईस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं, मतलब टोटल छियालीस गुणसूत्र। ऑप्शन नंबर ए। वायरस की खोज किसने की थी? तो वायरस की खोज करता है यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं सही आंसर हो जाएगा इवानो जो है इवानोव्स्की, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर है। वाहनों में पीछे से आने वाली वस्तुओं को देखने के लिए किसका प्रयोग होता है? तो पीछे से आने वाली वस्तुओं को देखने के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर सी उत्तल दर्पण राइट आंसर है। रोगियों का दांत देखने के लिए दंत चिकित्सकों द्वारा कौन सा दर्पण उपयोग होता है? तो दंत चिकित्सक यूज करते हैं अवतल दर्पण का। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर हो जाएगा, अवतल दर्पण। किसी वस्तु का प्रतिबिंब मनुष्य की आंख में कहाँ बनेगा? तो किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब मनुष्य की आंख की रेटिना पर बनता है। Option number D right answer है। आपके लिए दस हजार gk के क्वेश्चन तैयार किए गए हैं जो पिछले तीस साल से बार बार पूछे गए हैं। यदि आपको इसकी pdf चाहिए आपको pdf व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। ये pdf दस, जो है दस हजार क्वेश्चन की तीन सौ रुपये में है, लेकिन स्टार्टिंग के जो एक हज़ार बच्चे होंगे, चूंकि ग्रुप डी का एग्जाम चल रहा है, ग्रुप डी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये pdf। नाइन्टी नाइन रुपये में आपको ये pdf मिल जाएगी। साथ ही साथ रेलवे, एसएससी, पटवारी, पुलिस, इन सभी में आए हुए तीस साल से इकट्ठे किए हुए क्वेश्चन है। दिए गए नंबर पर आप कॉल कीजिए, फोन पे, पेटीएम या फिर आप जो है गूगल पे के जरिए जो है पेमेंट कर सकते हैं। जिस जिसको pdf चाहिए स्क्रीनशॉट ले लो और हमें वीडियो के बाद आप कॉल कर लेना या व्हाट्सअप कर लेना।